Hello दोस्तों, RDJ online में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा Amazon पे के बारे में सब कुछ। इसी एक ही वीडियो में मैं आपको Amazon pay के बारे में जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर आपने अभी तक Amazon pay का इस्तेमाल नहीं किया तो किस प्रकार से करोगे, इसका Account किस प्रकार से खोलना है। अगर आप खोलते हो तो आपको बहुत सारे बेनिफिट, बहुत सारे कैशबैक इसमें मिलते हैं, इससे शॉपिंग भी कर पाओगे। तो कैसे करना है, तो अमेज़न के एप्लीकेशन में आना है, थ्री डॉट वाले आइकॉन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं Amazon pay। तो जैसे आप Amazon pay पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो ये Amazon pay का यहाँ पर scan, add money, send money, view statement, जो भी यहाँ पर देख सकते हैं, flight, mobile recharge, mobile prepaid recharge, DTH recharge, इस प्रकार से आप यहाँ पर कर सकते हो। किसी को मनी ट्रांसफ़र करने वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हैं जो भी ऑफर्स यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पर वो ऑफर्स आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो आपको सीधा ऐड मनी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ऐड मनी पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा, मतलब आपका Account खुलने के लिए कुछ परमिशन यहाँ पर आपको पूछे जा रहे हैं। तो मैनेज your phone calls, तो आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। यहाँ पर देख सकते फिर से आपको अलाउ कर देना है। जैसे आप अलाउ कर दोगे तो प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है। आपको जो भी अगली प्रोसेस है, आपको कुछ डॉक्यूमेंट है, कौन से डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं, क्या क्या ज़रूरत है आपको डॉक्यूमेंट्स की, वो भी मैं आगे बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखते रहिए। आगे मैं KYC के बारे में भी आपको बताऊंगा कि आप KYC किस प्रकार से करोगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं वेरीफाइंग your mobile number, जो भी आपका मोबाइल नंबर इस डिवाइस में है तो वो अपने आप वेरीफाई कर लेगा। यहाँ पर देख सकते हैं इसका काउंटिंग शुरू हो चुकी है। जो भी इसकी प्रोसेस है वो वेरिफिकेशन के लिए थोड़ा सा टाइम लेता है। तो यहाँ पर जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर दिख रहा है। थोड़ा सा टाइम लेगा और थोड़े टाइम के बाद यहाँ पर देख सकते आपको मैसेज भी आ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हमारा जो भी ये मोबाइल नंबर है वो ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर देख सकते वेरीफाई या सब्सक्राइब बटन के नीचे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इसी प्रकार से इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। यहाँ पर देख सकते हमें यहाँ पर you Amazon पे यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन हो चुका है, इसका मैसेज हमें आ चुका है। तो अगला स्टेप है आपको क्या करना है, अपना बैंक सेलेक्ट करना है। तो सेलेक्ट बैंक पे आपको क्लिक कर देना है। जो भी आपका बैंक होगा, कोई भी आपका बैंक हो, SBI, HDFC, union bank, कौन सा भी आपका Paytm, कौन सा भी अगर आपका बैंक हो तो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया मेरा बैंक का Account है तो उसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ।
तो चलिए मैं आपको एक बार सेलेक्ट करके एकदम सिंपल तरीके से यही प्रोसेस आपको फॉलो करना है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो भी बैंक अकाउंट है यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ पर जो भी आपका बैंक अकाउंट सेलेक्ट हो चुका है उसका नाम यहाँ पर दिखाई देगा। और जो सेकंड स्टेप है तो हरे रंग का जो आ जाएगा तो आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद भी और एक प्रोसेस है, उसके भी बारे में आपको बता देता हूँ। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देख सकते हैं बैंक अकाउंट तो आपने लिंक कर लिया, तो आगे भी क्या करना होगा, आपको डेबिट कार्ड ऐड करना होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो भी बैंक अकाउंट आप लिंक कर रहे हो और जो भी आपका अमेज़न पे से आपने अकाउंट बनाना है, वही मोबाइल नंबर के जो भी डेबिट कार्ड है आपका, जो भी अकाउंट का डेबिट कार्ड है, उसी पर आपको क्या करना होगा, ये अकाउंट बनाना है। तो आपको यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जो अकाउंट आपने यहाँ पर अभी ओपन कर रहे हो, जो भी उसका मोबाइल नंबर है, वो डेबिट कार्ड है, उसको यहाँ पर डाल देना है। जो भी अकाउंट आप लिंक करो उसी का ही डेबिट कार्ड यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट के 6 डिजिट आपको यहाँ पर एंटर कर देने हैं। यहाँ पर XX जो दिखाई दे रहा है उस सामने जो बॉक्स है वहाँ पर आपको जो भी ATM के आपके ATM card के 6 डिजिट को आपको यहाँ पर एंटर कर देना और आपका जो भी डेट है वो आपको एंटर कर देने है। कब तक है एंड कब तक होना है वो डेट आपको डाल देनी है। तो इस जैसे आप कर दोगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक OTP आ जाएगा। OTP आने के बाद आपका जो भी डेबिट कार्ड है उसका जो ATM का पिन है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे आपका जो भी ATM का पिन आपने रखा है, जो डेबिट कार्ड आप यहाँ पर डाल रहे हो उस बैंक अकाउंट का जो आपको अमेज़ॉन पे से लिंक करना है, उसका आपको ATM pin डाल देना है। और सेट UPI pin, जो भी आपको मनी ट्रांसफ़र करने के लिए, रिचार्ज करने के लिए जो भी आपको ज़रूरत पड़ेगी वो है सबसे इम्पोर्टेंट UPI pin, Amazon का UPI pin. तो उसे आपको सेट कर देना, जो भी आपको ध्यान में रहे और आपको ये हमेशा यूज़ करने के लिए मिल जाएगा और आपको ये हमेशा याद रखना पड़ेगा, इससे आपको ट्रांजैक्शन करने होते हैं। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ मेरा UPI pin. तो आपको भी 4 डिजिट का कोई भी UPI pin आपको डाल देना है और फिर से आपको यहाँ पर डाल देना है और कंफर्म पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक कर दोगे यहाँ पर ऊपर सबसे आपका मोबाइल नंबर, आपका जो भी अकाउंट है वो और आपका यहाँ पर जो भी बैंक अकाउंट लिंक है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो जो भी UPI ID है वो आपका क्रिएट हो जाएगा। आप अगर पेटीएम को अपनी UPI ID बनाए तो वो भी आपको लास्ट में पेटीएम होता है @PYTM इस प्रकार से। तो UPI ID आपका क्रिएट हो चुका है। अगर आपको यहाँ पर पैसे कमाने हो किसी फ्रेंड को रेफ़र करके, तो यहाँ पर देख सकते हो इनवाइट फ्रेंड, सबसे नीचे आप यहाँ पर क्लिक करके फ्रेंड को शेयर करके आपके अगर वो फर्स्ट ट्रांजैक्शन करता है तो आपको 31 रुपये यहाँ पर अमेज़ॉन पे से तरफ से मिल जाएंगे। अगर आप भी ये अमेज़ॉन पे सिंपल तरीके से यूज़ करना चाहते हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ पर क्लिक करके amazon pay का अकाउंट खोल सकते हो। ये जो स्टेप इस वीडियो में बताया उसी वीडियो स्टेप्स को फॉलो करके आप यह अकाउंट बना लीजिएगा। आगे मैं आपको बताऊंगा कि KYC किस प्रकार से अमेज़ॉन पे की आप कर पाओगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपको शेयर करना है तो आप शेयर कर दीजिए और आपको 31 रुपये आपके अकाउंट में मिल जाएंगे। आगे मैं बताऊंगा कि आपको यहाँ पर आपको KYC आपकी किस प्रकार से करनी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो KYC के बारे में भी अभी मैं आपको बता देता हूँ। जो भी आपका यहाँ पर बता दे रहा है मोबाइल नंबर जो भी आपका यहाँ पर बताया है उसके बारे में यहाँ पर देख सकते हैं। एडिंग मनी, जो कि आप ऐड मनी पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर ऐड करने के लिए एक प्रोसेस है। तो प्रोसेस क्या है, तो आपको यहाँ पर जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आ जाएगा और जो भी आपका नाम है सबसे ऊपर वो आ जाएगा। तो आपको उसके बाद क्या करना है, जो भी वैलिड डॉक्यूमेंट है मतलब पैन कार्ड, तो पैन कार्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट ID type, यहाँ पर जो रेड दिखाई दे रहा है रेड कलर का, वहाँ पर सबसे नीचे यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट ID type, तो वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे तो पैन कार्ड को आपको वहाँ पर सेलेक्ट कर देना और एंटर ID number, जो भी पैन कार्ड का नंबर होगा आपका BCA 6862 जो भी होगा वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक कर देने के बाद आपका जो भी ट्रांजैक्शन है अब तक आपको 10,000 तक आप यहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हो, मतलब ट्रांजैक्शन कर सकते हो। मंथली यहाँ पर लिमिट दे दी है अमेज़ॉन पे की तरफ से। अगर आपको ज़्यादा ट्रांसफ़र करने 1 लाख रुपए तक, तो उसके लिए आपको अमेज़ॉन की KYC करनी बहुत ज़रूरी है। तो KYC के बारे में भी मैंने वीडियो बनाई, पेटीएम का KYC किस प्रकार से करोगे, पेटीएम से बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए, उन वीडियोस को भी आप देख पाओगे। उन वीडियो को देख के आपको बहुत सारी आसानी हो जाएगी पेटीएम यूज़ करने में। तो यहाँ पर हम जो मेरा ID वो डाल देता हूँ और उसका नंबर एंटर कर देता हूँ। कंटिन्यू पे जैसे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको ऐड करने की जो भी मनी आपको ऐड करनी है उसकी परमिशन आपको मिल जाएगी। और सबसे आखिरी वाला स्टेप है वो है KYC, full KYC। यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ते हैं, PAN card, voter ID card, जो भी आपका एड्रेस प्रूफ हो करना पड़ता है। जो भी आपका अभी KYC का प्रोसेस है वो आपको मैं बता देता हूँ। तो सबसे फर्स्ट रो में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा KYC, last में थर्ड नंबर पे आपको यहाँ पर देख सकते हैं KYC। तो KYC पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर बताएगा आपको अपलोड now, जो भी आपके पैन कार्ड, एड्रेस प्रूफ जो भी होगा वो डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको पूछे जाएंगे, आपका फ़ोटो, तो वो यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। तो वो अपलोड किस प्रकार से करोगे वो आपको अभी बता देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे आप KYC Amazon के पे में या KYC option पे क्लिक कर दोगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा और यहाँ पर आपको बता देगा कि अपलोड किस प्रकार से आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट कर पाओगे। तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर दिखाई देता है शेड्यूल अपॉइंटमेंट, तो अपॉइंटमेंट भी आपको लेनी पड़ती है, जो भी वो एजेंट होते हैं वो आपके घर में आते हैं और आपसे एड्रेस वेरिफिकेशन करते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट देखते हैं, तो फुल KYC आपका हो जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, जैसे आप क्लिक कर दोगे वहाँ पर तो आपको यहाँ पर फ़ोटो आपको अपलोड कर देना है। तो फ़ोटो को अलाउ कर देना है, जो यहाँ पर भी आपका गैलरी में फ़ोटो होगा उस फ़ोटो को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पर अलाउ कर देता हूँ, जो भी मेरा एक फ़ोटो है तो फ़ोटो को मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी प्रकार से आपको ये प्रोसेस फॉलो कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम फ़ोटो यहाँ पर डाल दे रहे हैं, हमारे जो भी फ़ोटो है वो वहाँ पर हम एक बार सेलेक्ट कर लेते हो, वहाँ पर आप डाल देते हो। जैसे आप कर दोगे तो यहाँ पर फ़ोटो अपलोडेड यहाँ पर बताएगा। तो यहाँ पर इसके एड्रेस प्रूफ में आप क्या देख सकते हैं, voter ID, driving licence, passport और नरेगा का कार्ड। तो यहाँ पर 4 आपको डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर बताए। तो आप एड्रेस प्रूफ में आधार नहीं डाल सकते, तो आपको क्या करना होगा, सिर्फ आपको जो भी आपको वोटर आईडी कार्ड यहाँ पर फ्रंट और बैक दोनों भी आपको यहाँ पर अपलोड कर देने और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे, अपलोड करने के बाद फ़ोटो आप सिंपल तरीके से खींच के यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर इससे फ़ोटो अपलोडेड। तो लास्ट में आपको यहाँ पर बताएगा थर्ड नंबर पे पैन कार्ड। तो पैन कार्ड का फ़ोटो आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं ऐड पे आपको क्लिक कर देना है। जो भी आपको यहाँ पर बताए ऐड पे जैसे क्लिक कर दोगे, जहाँ पर भी आपको फ़ोटो ही नहीं तो खींच के आप फ़ोटो नया डाल सकते हो। तो ये सब होने के बाद आपको पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, I agree to Amazon Pay जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसको आपको सबमिट कर देना है। यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपके पूरे डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए या नहीं। जैसे आप सबमिट कर दोगे तो आपको अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। जो भी Amazon पे के जो भी एजेंट है वो आपके पास आएंगे, आपके घर पर आएंगे, वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे। उसके बाद आपको जो भी लिमिट है वो लिमिट बढ़ जाएगी, 1 लाख रुपए तक आप इसमें ट्रांजैक्शन कर पाओगे। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल तो कुछ सिटीज़ में ही ये अवेलेबल है, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कौन कौन से सिटीज़ में। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पर बताया नहीं रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं 10,000 की हमें विदाउट KYC की फैसिलिटी थी, तो आप 1 लाख रुपए की फैसिलिटी हो जाएगी अगर ये फुल KYC की प्रोसेस पूरी हो जाती है। तो फिलहाल यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से सिटीज़ में ये अवेलेबल है डोर स्टेप वेरिफिकेशन। तो यहाँ पर देख सकते हैं शेड्यूल now, जैसे ही फिर से आपको होम पेज में आना है, KYC पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर देख सकते हैं शेड्यूल now इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। उसके नीचे आपको check now KYC verification my city, मतलब आपके सिटी में ये वेरिफिकेशन करने के लिए उनके कस्टमर, जो भी उनके कस्टमर के लिए वो फैसिलिटी है या नहीं, उनके एजेंट आएंगे या नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं अहमदाबाद, बेंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, फरीदाबाद, गौतम बुद्ध नगर, गाज़ियाबाद, गुड़गांव, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई एंड ठाणे, पुणे और सूरत। इनमें से आप कोई भी सिटीज़ में रहते हो तो आप सिंपल तरीके से अमेज़ॉन पे का KYC कर पाओगे। अगर अभी तक आपने KYC नहीं करी है तो इन सिटीज़ में अगर आप रहते हो तो आपको ज़रूर कर लेनी चाहिए, क्योंकि RBI के गाइडलाइंस के अनुसार आपको KYC करना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप।